जोहार जर्खंड रांचिय अब जर्बर में आपका श्वागत है पत्रातु भुर्कुंडा से संबाद्धाता गुड्डु पांडे ने खवर दी है कि पत्रातु के लादी चिकूर और पाली गाउं के किसानों को 2016-17 का फसल भीमा छती पूरती का प्रतिक किसान 3043 रुपिय प्रति हेक्टर मुवजा रासी भुगतान होगा यह चिकूर पैक्स प्रबंधक सैलेश कुषवा का अथक प्रयास का प्रिणाम है प्रंतु दरजनों गाउं के किसान फसल भीमा रासी से बंचित रह गए हैं आखिर उनके साथ अन्याय क्यों किसान अंद आता हैं उनके के लिए भी उने अपना खेती बाड़ी में परिश्रम करते हुए लड़ाई लड़नी पड़ती है सिस्टम इतना भरस्ट और नाकाम क्यों साबित हो रहा है बीमा कराने वाले किसानों को बीमा की रासी शमय रहते क्यों नहीं दी जाती यह चिंता कभी से हैं पहले का फसल का भुबतान अभी बाकी है किसानों को नहीं मिला पुनह किसानों की खड़ी फसल खेत में सूख रही है किसान चिंतित हैं यथा सिग्र शमय रहते किसानों की समस्या का समधान होना चाहिए चिकोर पैक्स के प्रवधनक सैलेश को सुहा की सुने बधाय देने के लिए सबसे पहला तो मैं मीडिया को बधाय देना चाहता हूं कि उसने हैसो मेरी खबर को परमुक्ता से अकबारों में न्यूज चैनल में चलाया उसके बाद मैं हजारी बार के एमडी साहिब को भी बधाय देना चाहता हूं और परखंशागर्टा परसाथ प्रशाथ पताधिकारी सीसुद्रसन चोबे को भी बधाय देना चाहता हूं और सभी लोगों को बधाय देना चाहता हूं जिसनों मेरी मदद की और लादिशी को पाली के किसानों को छती पूर किसानों को 2017 फसल भीमा छतिपूर्ती राशी भुक्तान कराने के लिए काफी दोड़ महनत किया था पतरातु के सियो साहब को आवेदन दिया था रामगा डिसी मोहदयक जी को भी आवेदन दिया था कि लादी चकौण के किसानों का फसल अत्ताधिक बारिष से नुक्सान हो गया है तो आज सवरेसदर खबर मिली है कि आवेदन था वो सुख्रिट हो गया है और लादी चकौण और पाली ये 3 गाउं का फसल भीमा का पैसा किसानहों को दिया जएगा। सेंकडों किसानों को दिया जएगा। अइसली खुर्त हुआ है कि पत्रादुक प्रकट में सिर्क तीन ही गाहँ को मिला। बड़ु सभी सेंकडों में उन्वा के लोग वंचित रगन अबाधि शिकोर और मत ब्लोडों के पर बन्दाग, ताले सुख्वा